है आपने बॉलिवूर को नजर लग गई है अँग्धी बैंट us to our जब चुड़ाइन और यह बतानें दोस्तो आईशमान खुराना ने ड्रीम गर्ड टू फिल्म की अनौंसमेंस इस अंदाज में करिये चिस अंदाज में इस फिल्म की अनौंसमेंस करना चाहिए था जी हाँ दोस्तो आजिसमान खुराना से उनके दोस्त बोलते हैं कि यार हमारी बॉलिवोड को नजर लग चुकी है बॉलिवोड की फिल्मे चलने ही रही और साथी साथ बॉलिवोड की फिल्मों पर साउथ की फिल्मे बाहरी बरने लगी तो वहीं पर आईसमान खुराना कहती है इसलिए तो मैं मत्रा आया हूँ पूजा करने के लिए ताकि बॉलीवुड फिरसे वापस आ जाए लेकिन दोस्तो आईसमान खुराना पूजा करने किस की आती है लोगों के मज़े लेने यानि कि वो आयुसमान खुराना फिर से पूजा बनकर लोगों के बहुत जादा मज़े लेने बाले हैं जिस तरह से ड्रीम गल फिल्म में आयुसमान खुराना पूजा बनकर लोगों के कितने जादा मज़े लेते थे उसी तरह से इस फिल्म में भी मज़े लेंगे और 37-27 मान खुरान आना ये भी बोल दिया है कि इस बार पुजा एद पर की जाएगी मसलब की ग्रेम गल्टू फिल्म को एद के मौके पर रिलीज किया जाना है क्योंकि ये फिल्म बकरा एद 2023 में 29 जून को रिलीज होने बार लिया है बतादू दोस्तों इस फिल्म को डिरेक्ट करने वाले हैं राज सैंडलिया इसके अलावा इस फिल्म को प्रेडिश करने वाले हैं एकता कपूर और सोगा कपूर और इस फिल्म का प्रोडेक्शन आउसे बालाजी टेली फिल्म्स बात करने फिल्म की रिलीज गेट के बारे में तो इस फिल्म को 29 जून 2023 को रिलीज किया जाना है बतातने दोस्तों इस फिल्म के श्टार कास्ट में अन्नु कपूर परिसरावल, बिजेराज, राजपाल यादव, असरानी साफ, मनुद जोसी, सीमा फवाब, मन्जोस जिंग, अभी सिक बैनर जी रहने बाले हैं इस के लाव इस फिल्म की लिड एक्ट्रिस अनन्न्या पांडि रहेंगी जी हाँ दोस्तों इस बार आई श्मान फ़राना आखे साल, ड्रीम गर्ड़ 2 फिल्म में अनन्न्या पांड़े रहने बाले है मतलब कि फिल्म की पूरी ये श्टार कास्ट तयार है और ये इस फिल्म की सूटिंग बहुत जोलो सोलो से चल रही है क्योंकि फिल्म को जून मैयानी की बहुत जल्द रिलीज किया जाना है आला कि दोस्तों आप लुग कमेंट करकर बताना कि आप लुग ड्रीम गल्टू फिल्म के लिए कितने जाद एकसाइटेड हैं क्योंकि फिल्म बहुत जाद जरी जोने बाली है मतलब कि फिल्म की अनॉंसमेंस बहुत लेट की गई है